देश के 10 करोड परिवारों को 5 लाक रुपे का आरोग बीमा सरक्षन देने वाले आईश्यमान भारत इस योजना के अमल बजाओनी से 1 लाक नए रोजगार निर्मान होंगे देश के 10 करोड परिवारों को 5 लाक रुपे का आरोग बीमा सरक्षन देने वाले आईश्यमान भारत इस योजना के अमल बजाओनी से 1 लाक नए रोजगार निर्मान होंगे मरीजों को योजना का फाइदा मिले इसलिए मार्ग दर्शन करने के लिए प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों में 1 लाक आयुशमान मित्रों की नियुक्ती की जाने वाली है अस्पताल में इसके लिए विश्यस मदद कक्ष स्थापत किये जाने वाले है 20,000 प्राइवेट और सरकारी अस्पताल इस योजना से जुड़े हैं ग्रामीन छेतर के 80% और सहर के 60% लाबर्थियों के नाम निश्चित किये गए हैं वन खाते के और से 50 करोड रुक्षल आगवड करने का संकल्प किया गया है इस विरुक्षल आगवड में महाराष्ट अग्रेसर है इन मद्य महाराष्ट और पूर्वण पच्छिम विदर्बं में 23 बार्ष होने के संभावना है सनीवार के दिन मुंबई सहर और उपनगर में हलकी सी बारिस हुई रवीवार के दिन थोड़ी सी बारिस होने के बाद सोमोर को बारिस नहीं हुई मुंबई के साथ उपनगरों में बादल छाये थे वातावरण में बदलाव होने के साथ मंगलवार से आगे चार दिन मुंबई में हलकी बारिस होने के आसार है मुंबई के साथ थाने, पालगर, रायगर में ऐसी स्तिती रहेगी ऐसा हावामान खाते ने बताया है साथ और आठ अगस्त के दिन दच्छिट मद माराष्ट में और पूर और पच्छीम विदर्व में तेजबारिस होने की संभावना है सरकार पर आर्तिक बोश बढ़ने से अब सरकार खुले बाजा से 40,000 करोड का कर्ज लेने वाली है इसे केंदर सरकार ने मान्यता दी है अगस्त बस दिन के तोर पर मनाया जाता है घोडे से खीचे जाने वाले टामगाडी से लेकर वाता नुक्यूलित बस ऐसा लंबा सफ़र बेश्ट ने तै किया है 15 जुलाई 1926 में पहली बस अफगान चर्च में कारफेर मार्केर तक बस सुरू हुई आज पूरे सहर भर में बेश्ट बस हर रोज हजारों लोगों को याता या सुविजा दे रही है उपनगरिये रेलगाडी की तरह पूरक सेवा देने वाली बेश्ट बस का नाम है आज के समाचार में इतना ही नमस्कार